अस्सलामुअलैकुम। हम बनाने वाले हैं आज Mutton daal gosht, वो भी मेरे तरीके से। तो Mutton daal gosht मैं प्रेशर कुकर में बनाने वाली हूँ। सबसे पहले हम दालों को भिगा लेंगे। मैंने तीन तरह की मिक्स दाल ली है, मसूर दाल, तुअर दाल और चना दाल ली है मैंने। ये तीनों मिलाकर एक कप है। इनको मैंने भिगा कर रख दिया था पाँच से छः घंटों के लिए। तो सबसे पहले हम प्रेशर कुकर में दालों को डाल देंगे और डेढ़ ग्लास पानी डालेंगे, वन टीस्पून नमक डालेंगे और हाफ़ टी स्पून इसमें हल्दी डाल देंगे। और लीड से कवर करके हम इसको मीडियम फ्लेम पर तीन सीटी ले लेंगे ताकि दाल हमारी अच्छी तरह से गल जाए। तो दाल हमारी जब तक गल रही है तब तक हम chana daal rice बनाकर रेडी कर लेते हैं। ये राइस खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं और स्पेशली दाल गोश्त के साथ तो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो दो बड़े चम्मच मैंने तेल डाले थे, उसमें वन टीस्पून ज़ीरा, एक बड़ी इलायची, दो तेज़ पत्ते और चार लौंग डाले हैं और एक मीडियम साइज़ की प्याज डाली है। इसको हल्का सा गोल्डन कर लेंगे और एक स्टार फूल भी डाला है मैंने इसमें। तो प्याज हमारी गोल्डन हो चुकी है। दो ग्लास इसमें पानी डाल देंगे। मैं एक ग्लास चावल बना रही हूँ, इसलिए दो ग्लास पानी डालेंगे इसमें। और ये चावलों को मैंने वॉश कर लिया है। एक ग्लास चावल है ये, इसमें डाल देंगे। और ये चने की दाल है आधी कटोरी, मैंने इसको भिगो कर रख दिया था। बॉईल वगैरह कुछ नहीं करना है, सिर्फ उसको भिगा कर डाल देना है, वो चावलों के साथ ही पक जाएगी। और one and half teaspoon salt डाल देंगे। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे ताकि दाल और नमक मिक्स हो जाए आपस में। और फुल फ्लेम पर इसको हम पकने के लिए देंगे। तो राइस हमारे पक रहे हैं, इनका पानी हम सुखा लेंगे फुल फ्लेम पर। तो ये देखिए चावलों का पानी सूख चुका है, दम दे देंगे और लो फ्लेम पर इसको छः मिनट के लिए पकने देंगे। और ये दाल भी देखिए हमारी गल चुकी है, ये अक्खी अक्खी है बट गल चुकी है पूरी तरह से। तो ये थोड़ी अक्खी है तो इसको हम मैश कर लेते हैं। इस तरह से कोई भी मैशर वगैरह आप ले लीजिए या दाल घोटनी ले लीजिए, उससे आप घोट लीजिए दाल को। इससे दाल हमारी अच्छी तरह से मैश हो जाएगी।
तो ये देखिए दाल हमारी मैश हो चुकी है सब अच्छी तरह से। और rice भी हमारे छः मिनट हो चुके हैं और बहुत ही बढ़िया से अच्छे से हमारे chana daal rice भी बनकर रेडी हो चुके हैं। तो फ्लेम को बंद कर देते हैं। rice हमारे रेडी है। दाल गोश्त बनाने की तैयारी करते हैं। दो बड़े चम्मच तेल डाले हैं, उसमें दो तेज़ पत्ते, दो छोटे दालचीनी के टुकड़े, दस से बारह काली मिरी और लौंग डाली है तीन से चार और तीन छोटी हरी इलायची डाली है। गरम मसालों के तड़क जाने के बाद दो मीडियम साइज़ की प्याज डाल देंगे और प्याज को हमें अच्छे से गोल्डन कर लेना है, हल्का सा गोल्डन करेंगे। तो उससे पहले अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। बेल आइकन को दबाने से मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में देखने मिलेगी। तो प्याज हमारी हल्की गोल्डन हो गई है, उसमें डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच हरी मिर्चों का पेस्ट डाला है। इनकी कच्ची स्मेल ख़त्म होने तक इनको भून लेंगे फुल फ्लेम पर। तो ये देखिए मैंने अच्छी तरह से भून लिया है और दो छोटे टमाटरों को चॉप करके डाला है। और कुछ लोग इसमें इमली भी डालते हैं, अगर आप इमली डाल रहे हैं खट्टेपन के लिए तो टमाटर एक ही डालिएगा। मुझे इमली नहीं पसंद, इसलिए मैं दो छोटे साइज़ के टमाटर डाल रही हूँ। नमक वन टीस्पून हमने दाल में भी डाला था इसलिए कम डालेंगे। हल्दी हमने दाल में भी डाली थी तो पाव चम्मच डालेंगे। गरम मसाला, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर और कश्मीरी मिर्ची पाउडर लिया है। सब मसाले वन वन टीस्पून है। अगर आप रेडीमेड दाल गोश्त का मसाला डालना चाहते हैं तो इस वक्त वो भी डाल सकते हैं। वन टेबल स्पून डाल दीजिए इसमें। थोड़ा सा मैं पानी डाल रही हूँ ताकि सूखे मसाले हमारे जले ना और इनको हम अच्छी तरह से भून लेंगे आपस में। और जो बिगिनर्स है, फर्स्ट टाइम बना रहे हैं, अगर उनको ये मसाले समझ नहीं आ रहे हैं तो दाल गोश्त का रेडीमेड मसाला जो आता है उसकी एक छोटी पैकेट आप पूरी इसमें डाल दीजिए और सॉल्ट डाल दीजिए। और ये मैंने आधा किलो मटन ले लिया है, इसको क्लीन करके अच्छी तरह से मैंने वॉश कर लिया है। मसाले भुन जाने के बाद मटन को हम अच्छी तरह से भून लेंगे फुल फ्लेम पर, जब तक मटन हमारा गोल्डन कलर नहीं आ जाता मटन में। तो ये देखिए गोल्डन हो चुका है, मटन हमारा भुन चुका। अब हम इसमें पानी डालेंगे, डेढ़ गिलास पानी डालेंगे हम इसमें।
तो डेढ़ गिलास पानी डालने के बाद हम इसको लीड से कवर कर देंगे प्रेशर कुकर को और मीडियम टू लो फ्लेम पर तीन सीटी ले लेंगे इसमें। अगर आप विदाउट प्रेशर कुकर बना रहे हैं तो थर्टी मिनट्स के लिए लो फ्लेम पर कुक कर लें, मटन गल जाएगा आपका। तो ये देखिए तीन सीटी ली है मैंने और मटन अच्छी तरह से गल चुका है। अब जो हमने दाल को उबाल कर रखे थे वो दाल हम इसमें डाल देंगे। और अगर आप दूधिया डाल रहे हैं तो इस वक्त आप दूधिया भी डाल सकते हैं। अगर आपको पसंद है तो आप डालें, हमारे यहाँ पसंद नहीं करते इसलिए मैंने नहीं डाला है। इस वक्त आप दूधी डाल दें कट करके और लो फ्लेम पर पाँच से छः मिनट के लिए उसको पका लें गलने तक। तो दालों को डालने के बाद हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो एक बड़ा चम्मच मैंने ऑयल लिया है। ऑयल गर्म हो जाने के बाद एक चम्मच ज़ीरा और कड़ी पत्ते लिए हैं। इनको अच्छे से तड़कने देंगे। तो ये देखिए तड़का हमारा बनकर रेडी होए। अब हम इसको डाल देंगे। तो ये देखिए तड़का हमने लगा दिया है दाल गोश्त में। अब चॉप किए हुए हरे धनिए डालेंगे हम इसमें। तो बहुत ही मज़ेदार, खुशबूदार और लजीज हमारा Mutton daal gosht बनकर रेडी है, वो भी मेरे तरीके से। तो इसमें मैंने उबाल आने दिया है और छः से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसको पकने दिया था मैंने, ताकि सारे मसाले दाल आपस में मिल जाए अच्छे से। ये देखिए मटन भी हमारा अक्खा अक्खा ही है, कुछ मैश वगैरह नहीं हुआ है और बहुत ही अच्छा और लजीज हमारा Mutton daal gosht बनकर रेडी है। तो इसको डिश आउट कर लेते हैं हम। ये देखिए mutton daal gosht with chana daal rice हमारा बनकर रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो फिर मैं मिलती रहूँगी आपसे इसी तरह से नई नई रेसिपीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।